दोस्तों IDFC net banking से स्टेटमेंट डाउनलोड करना है, कैसे करना है ये बताने वाला हूँ। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों नेट बैंकिंग से स्टेटमेंट डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको कोई एक ब्राउज़र ओपन करके IDFC net banking search करना है। पहला ही लिंक नेट बैंकिंग का मिल जाएगा, सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद में login वाला ऑप्शन मिलेगा, सिलेक्ट करना है। अब मेन login पेज पे हम आ चुके हैं। यहाँ पे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर एंटर करना है, प्रोसीड टू login के ऊपर टैप करना है। उसके बाद में पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा, ओटीपी एंटर करना पड़ेगा और उसके बाद में login प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। दोस्तों जैसे ही login यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है, ये होम स्क्रीन आपको मिलेगी। अब देखो यहाँ पे मैं ये प्रोसेस लैपटॉप के ऊपर दिखा रहा हूँ, सेम प्रोसीजर आप आपके मोबाइल फ़ोन्स में भी यूज़ कर सकते हो। होम स्क्रीन के ऊपर आप राइट हैंड साइड पे टॉप में कस्टमर आईडी चेक कर सकते हो, यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर चेक कर सकते हो, बैलेंस चेक करना है तो ये आई का ऑप्शन मिलेगा, उसे सिलेक्ट कर लीजिए, बैलेंस आप चेक कर पाओगे। अब अकाउंट स्टेटमेंट डाउनलोड करने के यहाँ पे दो तरीके हैं। सबसे पहले तो आप होम स्क्रीन के ऊपर ही नीचे स्क्रॉल कीजिए और यहाँ पे अकाउंट एंड डिपॉजिट के सेक्शन में अकाउंट स्टेटमेंट का ऑप्शन मिलेगा, सिलेक्ट कर लेना है और अकाउंट स्टेटमेंट का पेज यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड कैसे करना है थोड़ी देर में बताता हूँ। यह था पहला तरीका। जो दूसरा तरीका है दोस्तों, उसके लिए आपको जाना है अकाउंट्स के अंदर और यहाँ पे ये थ्री डॉट आपको विजिबल हो जाएंगे, सिलेक्ट कर लेना है और डाउनलोड स्टेटमेंट सिलेक्ट करना है। और एक बार फिर से हम आ चुके हैं अकाउंट स्टेटमेंट पेज के ऊपर। तो कोई भी तरीका आप यूज़ कर सकते हो, आप इसी पेज के ऊपर आने वाले हो। अब अकाउंट स्टेटमेंट के पेज के ऊपर आने के बाद सबसे पहला ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता है करंट मंथ का। तो अगर आपको करंट मंथ का स्टेटमेंट डाउनलोड करना है, ये ऑप्शन सिलेक्ट कीजिए। पिछले महीने का करना है तो ये ऑप्शन आप सिलेक्ट कर सकते हो। पिछले तीन महीने का या फिर पिछले छः महीने का करना है तो ये ऑप्शन आप सिलेक्ट कर पाओगे। कोई कस्टम डेट आपको सिलेक्ट करनी है, जैसे कि किसी एक पर्टिकुलर डेट से लेके किसी एक पर्टिकुलर डेट तक आपको स्टेटमेंट डाउनलोड करना है, तो यहाँ पे आपको फ्रॉम डेट सिलेक्ट करनी होगी, टू डेट सिलेक्ट करनी होगी और उसके बाद में यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। फॉर्मेट भी आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो, पीडीएफ या एक्सेल आपके हिसाब से। तो अभी फ़िलहाल के लिए अगर आपको लास्ट सिक्स मंथ का डाउनलोड करना है तो लास्ट सिक्स मंथ्स यहाँ पे आप सिलेक्ट कर, कर लीजिए। यहाँ पे फॉर्मेट आपको पीडीएफ मिलेगा, एक्सेल करना होगा तो एक्सेल कर सकते हो और डाउनलोड पे टैप कीजिए। और कस्टम करना है तो जैसे मैंने बताया डेट सिलेक्ट कीजिए। तो एग्जाम्पल के तौर पे मैं यहाँ पे जून वन सिलेक्ट करता हूँ और टू डेट में मैं यहाँ पे जुलाई वन सिलेक्ट कर लेता हूँ। डाउनलोड पे टैप करेंगे और आप देख सकते हो स्टेटमेंट यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है और ऑटोमेटिकली यहाँ पे पीडीएफ फाइल ओपन हो गई है। अब ये मेरे लैपटॉप में ओपन हुआ है, आपके पीसी या मोबाइल में डाउनलोड होने के बाद फाइल ओपन नहीं होती है तो आप डाउनलोड वाले फोल्डर में जाके चेकआउट कर सकते हो। तो इस तरीके से कुछ आप जो है यहाँ पे आपका अकाउंट स्टेटमेंट डाउनलोड करके चेक कर सकते हो। नीचे अगर आऊँ मैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाती है। तो बस दोस्तों यही सिंपल स्टेप्स आपको भी फॉलो करने हैं अगर आपको IDFC net banking से स्टेटमेंट डाउनलोड करना है तो। वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।